नमस्कार साथियों, मैं हूं गौतम कुमार और आप देख रहे हैं Pratibha Foundation में हार्दिक स्वागत है साथियों। आज आपको इस वीडियो में Patna high court assistant के जो एग्जाम हुआ था 2016-17 में, उसमें प्रीवियस ईयर में मेंस का क्वेश्चन किस प्रकार का था, आज मैं उसी के परिचय करा रहा हूं। और क्यों परिचय कराऊंगा उसे मैं आपको बता देना चाहता हूं। दोस्तों, मेरा ऐसा मानना है कि कोई भी कार्य करने से पहले दुश्मन की पृष्ठभूमि को देख लेना चाहिए, वो किस प्रकार का उसका पिछला रिकॉर्ड था, तो उस पिछला रिकॉर्ड को देखकर और भविष्य में क्या-क्या वो कर सकता है, उस सारे संभावनाओं को देखते हुए ही आपको योजना बनाना पड़ता है। ऐसा मेरा व्यक्तिगत विचार होता है और ऐसा मानना ही चाहिए, ठीक है। तो आज आपको हम बताएंगे इस वीडियो के माध्यम से कि प्रीवियस ईयर में यानी Patna high court के एग्जाम के हुआ था उसके मेंस में जो है कैसा क्वेश्चन पूछा था। तो साथियों, मैंने आपको बताया था कि क्या-क्या पूछा था, से पहले परिचय कराएंगे। परिचय कराने के बाद आपको साथियों कल से जो है ना आपका टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो जाएगा और जैसा क्वेश्चन पीछे पिछले ईयर में पूछा गया था ना, उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए और फिर नए चीजों की समावेश की जाएगी। तो देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर एक था। देखिए क्वेश्चन नंबर एक आपको पूछा गया था प्रीवियस ईयर में कि निम्नलिखित विषयों में से एक पर अधिकतम 500 शब्दों में निबंध लिखें। यानी निबंध का मैंने बताया था कि आपको निबंध का क्वेश्चन रहेगा और हर हाल में रहेगा। तो निबंध का देखिए यहाँ आपको आपको तीन गो ऑप्शन दिया था। पहला उदारीकरण और आम आदमी, उदारीकरण और आम आदमी। दूसरा क्वेश्चन था प्रतिभा पलायन की समस्या, आतंकवाद एवं विश्व शांति, ठीक है। ये तीन गो आपको एसे का क्वेश्चन था, निबंध का क्वेश्चन था, जो कि आपका फर्स्ट क्वेश्चन था। इसके बाद हम लोग बात करते हैं कि सेकंड क्वेश्चन देखते हैं क्या था। इसके बाद हम लोग विस्तृत चर्चा करेंगे इस पर। देखिए दूसरा नंबर क्वेश्चन था कि दिए गए उदाहरण को पढ़कर, ये पढ़कर होगा, भावार्थ लिखे एवं उचित शीर्षक दे। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है साथियों कि भावार्थ लिखने के लिए आया था। देखिए भावार्थ, भावार्थ तो ये आपका सिलेबस में दिया हुआ था, तो भावार्थ लिखने के लिए आया था क्वेश्चन नंबर। तो यहाँ आपका एक पैसेज देता है, गद्यांश देता है और इससे रिलेटेड जो है ना कि आपका क्वेश्चन देता है। देखिए और तीसरा नंबर क्वेश्चन था कि प्रचलित मुहावरों के वाक्य बनाकर अर्थ स्पष्ट करें, ठीक है। यानी तीसरा नंबर क्वेश्चन दिया था कि मुहावरा दे रखा था और उसका अर्थ लिख के, ये देख लीजिए यहाँ से दस गो दस जो है आपका मुहावरा दिया था, दस का जो है ना अर्थ लिख कर आपका।
अर्थ लिखकर उसका स्पष्ट करना था, वाक्य बनाना था उसका। तीसरा नंबर क्वेश्चन ये था। और तीसरा नंबर क्वेश्चन के बाद आपको चौथा नंबर हम क्वेश्चन लेते हैं कि गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों को उत्तर लिखे। बताया था मैंने, देखिए गद्यांश को पढ़कर उत्तर लिखने के लिए बताया था। तो यहाँ गद्यांश पढ़ना था और यहाँ आपको पांच क्वेश्चन दिया हुआ था, पांच क्वेश्चन का आंसर का जवाब देना था। तो ये आपका था चौथा नंबर क्वेश्चन। और पांचवा नंबर क्वेश्चन क्या था साथियों, देखिए नीचे लिखे विषयों में से किसी एक विषय पर पत्र लिखे। पत्र जो है, पत्र के संबंधित क्वेश्चन जो है, ये क्या क्या क्वेश्चन आया था सो देखिए। पहला क्वेश्चन था कि नगर निगम के आयुक्त को अपने मोहल्ले की सफाई के लिए अनुरोध करते हुए विस्तृत पत्र लिखे। देखिए ये पत्र था। इसके बाद आपको विश्वविद्यालय के कुल सचिव को अपने बीए या बीएससी के सर्टिफिकेट में नाम के शुद्धिकरण के लिए आपको पत्र लिखना था। तीसरा नंबर था कि व्यवहार न्यायालय में पटना में आपकी नियुक्ति हुई है और किसी कारणवश आप योगदान नहीं दे पा रहे हैं और बिला और समय चाहते हैं योगदान के लिए, तो उसके लिए आपका यह अनुरोध पत्र लिखना था। तो देखिए पहला पहला हमको काम क्या करना है कि क्वेश्चन के स्वरूप को समझना है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन के स्वरूप को समझना है कि कैसा क्वेश्चन पूछा था और उसी क्वेश्चन को आधार बनाकर हमको तैयारी करना है साथियों। और मेरा जो टेस्ट सीरीज होगा बिल्कुल इसी पे आधारित होगा। तो अब आप थोड़ा सा विस्तृत चर्चा करते हैं कि क्या था। अब नंबर वन पे आए आते हैं हम लोग कि पांच क्वेश्चन तो आपने देखा। अब देखिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं कि देखिए निम्नलिखित विषयों में से एक पर निबंध लिखना था, ठीक है, यानी पांच क्वेश्चन। साथियों मैंने आपको अभी बताया कि देखिए निबंध का क्वेश्चन रहेगा। मैंने इसे पिछले वाले जो वीडियो में बताया था कि सिलेबस से बिल्कुल हटकर नहीं पूछता है। Patna high court assistant का जो एग्जाम हुआ है वो सिलेबस से हटता नहीं है, वो बीपीएससी नहीं है कि पूछने के कुछ और पूछ देता है, कहीं कहीं से कुछ कुछ पूछ देता है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है साथियों। आपको Patna high court assistant का जो एग्जाम हुआ है 2016-17 में और अभी जो 23 का जो पीटी मैंने आपको बताया था कि पीटी भी दिया था और मेंस भी दिया था, तो उसका भी मैंने क्वेश्चन पेपर देखा और अभी पीटी का वाला में भी मैंने क्वेश्चन पेपर देखा, 2023 वाला में देखा। और इसके बाद भी मैंने बहुत सारे एग्जाम क्वालिफाइड किया है। उस एग्जाम में आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग से अधिक क्वेश्चन नहीं रहता है। तो आपको सबसे पहले तैयारी का जो आपका पैटर्न जो होगा, देखिए यहाँ पूछा क्या, पहले पूछा क्या सब लोग देख लेते हैं। पहला में क्या लिखा, निबंध था। दूसरा में क्या था, यहाँ पर आप देखिए, दूसरा में क्या था आप देखिए, दूसरा में क्या था, भावार्थ लिखना था। दूसरा में क्या था, भावार्थ लिखना था। यहाँ आपने देखा। इसके बाद आप तीसरा नंबर में देखिए, तीसरा नंबर में क्या है आपको, तीसरा नंबर में प्रचलित मुहावरा दिया हुआ है। तो प्रचलित मुहावरा दिया हुआ तो देखिए तीसरा नंबर में मुहावरा पूछा।
मुहावरा पूछा। अब आपको चौथा नंबर में देखिए, चौथा नंबर में आपको गद्यांश है, चौथा नंबर में आपको गद्यांश दे रखा है, देखिए। और पांचवा नंबर में क्या है साथियों, पत्र लिखा हुआ है, पत्र। अब ये टोटल जो है साथियों, ये आपका पचास नंबर का क्वेश्चन पूछा था, यानी कि प्रत्येक जो है दस नंबर का था। और ये आज भी अभी का जो सिलेबस है मेंस का, उसमें भी आप देखेंगे यही सब सारा टॉपिक शुरुआत से ही दिया हुआ है, क्योंकि इसके पिछले वाला जो वीडियो मैंने बताया था उसमें आपको सिलेबस के विषय में बताया था कि क्या-क्या इसका सिलेबस दिया हुआ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि निबंध, भावार्थ, मुहावरा, गद्यांश और पत्र, ये सारा चीज तो है ही। अब क्या किया है, अभी जो सिलेबस है उसमें पचास के जगह साथियों क्या कर दिया, चालीस कर दिया। इसके बाद इसमें क्या कहा है कि कुछ व्याकरण के भी शब्द जोड़े हैं, व्याकरण के भी शब्द जोड़े हैं। तो हम लोग को करना क्या है, सारे चीजों को सबसे पहले कंप्लीट करना है। इसके बाद व्याकरण पर आप सेल्फ स्टडी करके ध्यान दीजिए, उसको बिल्कुल कम ध्यान दीजिएगा, लेकिन इससे आपको प्रैक्टिस ज्यादा करना है, ठीक है। ये हुई बात। अब आते हैं हम लोग कि निबंध जो है, पहला देखिए कि उदारीकरण और आम आदमी, प्रतिभा पलायन की समस्या और आतंकवाद एवं विश्व शांति, ठीक है। तो ये जो आपका जो क्वेश्चन पूछा था, तो इस क्वेश्चन को हम क्या करेंगे कि पहले इसका क्षेत्र देखेंगे। ये क्वेश्चन की अध्ययन किया जाएगा कि उदारीकरण, देखिए आम आदमी की ही समस्या है, आम आदमी से जुड़ा हुआ भी जितना भी निबंध है आप उसको केवल प्रैक्टिस करेंगे। देखिए आम आदमी उदारीकरण, प्रतिभा पलायन की समस्या, तो प्रतिभा किसका पलायन होता है, आम आदमी का ही होता है, बेरोजगारी से संबंधित है। इसके बाद आतंकवाद एवं विश्व शांति, आतंकवाद से कौन प्रभावित होता है, आम आदमी प्रभावित होता है और राष्ट्र भी प्रभावित होता है, और विश्व के साथ इसका क्या मतलब रिलेशन है, किस तरह से विश्व शांति भंग होती है, इस तरह से मिला के ये क्वेश्चन पूछा था। तो हमको निबंध पे जो है ना काफी फोकस करना है, और वैसे वैसे टॉपिक हम देंगे काफी इंपॉर्टेंट होगा साथियों, और उस टॉपिक को हर हाल में आपको प्रैक्टिस कर लेना है, ठीक है। और मैं उस टॉपिक को आपको दे दूंगा और आपको बता दूंगा कि ऐसे लिखना है, और लिख के जो है ना आप Pratibha Foundation के telegram channel पे जाएंगे और वहां लिख कर पोस्ट करिएगा। और डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल दिया गया है, मेरे टेक्निकल टीम द्वारा बताया जा रहा है कि डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया गया है, क्योंकि मैं तो बोल देता हूं लेकिन बाकी चीज़ का काम टेक्निकल टीम का होता है, वो ही करते हैं, तो वो करेंगे तभी तो हो पाएगा ना। तो ये बात समझ गए। अब आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ देखिए भावार्थ लिखे तो आपको निबंध भी जाएगा, एक निबंध पर डे रहेगा साथियों, एक भावार्थ दिया जाएगा, भावार्थ देकर उसका कैसे अर्थ लिखते हैं उसके विषय में बताया जाएगा आपको। तीसरा नंबर है आपको, तीसरा नंबर में देखते हैं मुहावरा, ठीक है। तीसरा नंबर में ये मुहावरा है, मुहावरों का वाक्य बनाकर अर्थ स्पष्ट करना है। सारे मुहावरा को जो है ना आपको क्या करना है कि ऐसा ही हम आपको दस मुहावरा देंगे और दस मुहावरा देकर उसको आपको अर्थ लिखने के लिए बोलेंगे, ठीक है। तब सेम पैटर्न कहीं भी अलग नहीं होने वाला है, के आधार पर काम करेंगे, ठीक। और वाक्य लिख, अर्थ लिखकर इसका वाक्य लिखिएगा और लिख के जो है ना आप प्रैक्टिस कीजिएगा, भेजिएगा आप अथी में, हमें जो Pratibha Foundation का telegram channel है उस पर भेजिएगा। इसके बाद आपको बात करते हैं हम लोग, तीसरा हो गया चौथा नंबर पर। अब देखिए गद्यांश तो बहुत हल्का होता है, गद्यांश पे उतना ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। गद्यांश तो आप पढ़ेंगे और उसका आंसर लिखेंगे। देखिए इसमें समस्या क्या आएगी आपको, सबसे बड़ा समस्या आएगी आपको, समस्या आएगी क्या गद्यांश का शीर्षक सुझाने में, समझे। ये जो शीर्षक होता है ना, यही हेडलाइंस अगर आपको क्वेश्चन पाँच नंबर का पूछेगा ना तो समझिए शीर्षक पर ही आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स दे देता है, या फिफ्टी परसेंट मार्क्स कंप्लीटली आपका हेडलाइंस होता है ना उसी पर मार्क्स मिल जाता है। अब बाकी जो होता है ना वो क्वेश्चन तो आप इसी में से ढूंढ कर लिख दीजिएगा तो ये बिल्कुल आसान होता है, लेकिन शीर्षक कैसे बेस्ट शीर्षक होगा वो मैं आपको सुझाऊंगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब नेक्स्ट देखते हैं कि आपको पत्र लिखना जो है ना, पत्र का जो परफॉर्मा जो होता है उस परफॉर्मा पर ही आपको 50 परसेंट मार्क्स मिल जाते हैं, बाकी आपके लिखावट, बाकी आपके शुद्धता पर आपको अंक मिलेंगे। तो अब आपको करना क्या है साथियों, आज के इस वीडियो में आपको होमवर्क क्या दे रहा हूं सो आप ध्यान दीजिएगा। होमवर्क क्या करना है आपको, वीडियो को पॉज कीजिएगा और पॉज करके आप जो ये तीन जो है प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है आप तीनों पत्र लिखेंगे, तीनों पत्र लिखेंगे और पत्र लिखकर Pratibha Foundation के आप जो telegram channel है उस पर पोस्ट करेंगे, ठीक है। देखेंगे कि आप किस प्रकार से लिख पा रहे हैं और जब आप नहीं, इसके बाद मैं अगले वीडियो में इस सभी का चर्चा करूंगा और सभी का आपको बता दूंगा कैसे लिखा जाता है। इसके बाद आपको आते हैं हम लोग, आप क्या काम कीजिएगा, गद्यांश तो हो गया। अब आपको देखिए ये जो प्रचलित मुहावरा है ना, इस सारे मुहावरों को आपको क्या करना है कि बना लेना है।
बिल्कुल, इसको कम नहीं समझना है, इसको बना लेना है। ये नहीं है कि रिपीट हो जाएगा, ज़रूरी नहीं है कि रिपीट हो जाएगा और ज़रूरी नहीं है कि नहीं आएगा, लेकिन इसको हम बना लेंगे ना तो इसका जो क्षेत्र है ना, ये आपको समझ में आएगा कि कहाँ से क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, और किस क्षेत्र से पूछा गया। तो इसका आपको अर्थ लिखना है और अर्थ लिखकर जो है वाक्य बनाना है। क्लियर है? तो बना लेना है, ठीक है, छोड़ना नहीं है। अब हम लोग बात करते हैं, पीछे की ओर बढ़ते हैं। देखिए, भावार्थ जहाँ तक लिखने की बात हुई तो ये आप लिख सकते हैं साथियों, ठीक है। ये जो है ना भावार्थ आप लिख सकते हैं, इसका क्या अर्थ होगा, अगर आपको आएगा तो ठीक है, और नहीं तो हम बताएंगे ही, डिस्कस करेंगे ही अगले वीडियो में। इसके बाद आप बात कर रहे हैं हम लोग, ये आपका निबंध का। देखिए निबंध में जो है आपको ये निबंध तो अब आएगा नहीं, ठीक है, निबंध को छोड़ दीजिएगा, बस इतना ही काम कीजिएगा। मैं जो है ऐसे लिखने का मन होगा तो आप लिखिएगा, लेकिन मैं इसका डिस्कस नहीं करूंगा। मैं आपको निबंध जो नए टॉपिक्स, जो पॉसिबल टॉपिक्स है, जिसकी संभावना है, के जो आने वाला होगा के लिए हम उसका डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो साथियों बस ज़्यादा कुछ नहीं था इस वीडियो में, मतलब मेरा मकसद सिर्फ इस वीडियो को बनाने का यही था कि आपका जो प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चंस है, पहले उस चीज़ को समझ जाए कि किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा था और आगे क्या संभावना है पूछने का। तो मुझे लगता है ना कि अब इससे ज़्यादा नहीं पूछेगा, ठीक है, क्योंकि देखिए 40 नंबर तो कर दिया है और यही सब टॉपिक आपको दे रखा ही है, तो इसके आधार पर आपको हम टेस्ट लेंगे और अगले दिन डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो बस इतना ही रहता है, क्योंकि वीडियो लंबा नहीं हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप जितना कहें उतना काम कीजिए और नेक्स्ट वीडियो में इन्हीं सारे चीज़ों की चर्चा करूंगा। तब तक के लिए रहने देते हैं हम यहीं पे, छोड़ते वीडियो चूंकि लंबा हो जाएगा, आपको बोरिंग फील महसूस हो रहा होगा। साथियों मेरा और सिर्फ और सिर्फ यही मकसद है ना, आप के सफलता में मेरा कुछ योगदान हो जाए और मेरा अनुभव जो है फायदा मिले आपको, सही दिशा मिले, गाइडलाइंस मिले आपको, और वो भी आपको भटकाव नहीं मिले, क्योंकि सिलेबस के अकॉर्डिंग जब तक आप तैयारी नहीं कीजिएगा साथियों, तो तब तक किसी एग्जाम में आपको सफलता मिलने की नग्न चांसेज होती है। समझ लीजिए कि आप अंधेरे में तीर मारते रह जाइएगा, लेकिन सफलता कभी नहीं मिलेगी। जरूरी है सिलेबस के अकॉर्डिंग और सही गाइडलाइन से आप तैयारी करें। उम्मीद है कि मैं आपके उम्मीद पर भी खरा उतरूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।